नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रोशन और आप देख रहे हैं prepare4naukari official YouTube channel. दोस्तों, HRRL यानी कि HPCL Rajasthan refinery limited में वैकेंसी आई थी, इसका एग्ज़ाम भी हो चुका है। 7 अगस्त को इसका एग्ज़ाम हो चुका है। लेकिन इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी कि कौन से ब्रांच में जो है कितने जो है कैंडिडेट फॉर्म भरे हैं, यानी कि अगर Mechanical की बात करते हैं तो कितने फॉर्म भरे हैं, तो इससे आपको आइडिया लग जाएगा कि आपका एग्जामिनेशन किस तरह से गया है और आपका सिलेक्शन का चांस कितना है। तो टोटल फॉर्म जो है कितना भरा गया है आरटीआई के द्वारा जो है पता चला है, तो आपको देखना है और आरटीआई के द्वारा ही ये रिप्लाई आया है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए यहाँ पर आरटीआई एक्ट जो 2005 के तहत आप भी इंफॉर्मेशन ले सकते हैं किसी भी डिपार्टमेंट से। तो यहाँ पर देखिए आपको सबसे पहले सिविल डिसिप्लिन का मैं यहाँ पर बताता हूँ। तो देखिए यहाँ पर ई वन जो ग्रेड है उसमें यहाँ पर ई डब्ल्यू एस का 43 कैंडिडेट ने अप्लाई किया है। O B C N C L में जो है 351 है, तीन सौ इक्यावन है, एस सी में 488, एस टी में 290 और अनरिजर्व में 359, टोटल 1531 लोगों ने अप्लाई किया है। ई टू में चार सौ उनचालीस और ई थ्री ग्रेड में 213 और ई फोर ग्रेड में 79, यानी कि टोटल अगर हम सिविल की बात करते हैं तो बाईस सौ बासठ लोगों ने फॉर्म भरा है। उसके बाद देखिए Electrical की अगर बात कर लेते हैं तो ई वन ग्रेड में टोटल 2555 अपने कैटेगरी के हिसाब से देख लीजिए। ई टू में यहाँ पर पाँच सौ सैंतालीस, ई थ्री में 445 और ई फोर में 306 लोगों ने फॉर्म भरा है। टोटल अड़तीस सौ तिरपन लोगों ने फॉर्म भरा है। अड़तीस सौ तिरपन लोगों ने Electrical में फॉर्म भरा है चारों ग्रेडों में, E one, E two, E three and E four में। इसी तरह से अगर बात करते हैं तो इंस्ट्रूमेंटेशन में तो ई वन में 587, ई टू में 162, ई थ्री में 208 और ई फोर में 179। टोटल जो है 1136 कैंडिडेट ने फॉर्म भरा है इंस्ट्रूमेंटेशन में चारों ग्रेड में, E one, E two, E three and E four. Mechanical में देखिए यहाँ पर फॉर्म ई वन में भरा है पैंतालीस सौ चौवन, ई टू में 976, ई थ्री में 795 और ई फोर में 533, टोटल अड़सठ सौ अंठावन यानी कि 6858 लोगों ने फॉर्म भरा था Mechanical में और सभी का एग्ज़ाम जो है 7 अगस्त को सक्सेसफुली जो है कंडक्ट हो चुका है। तो आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितना में आपको कंपटीशन होने वाला है। तो आपका जो है इस तरह से कट ऑफ भी जा सकता है। तो दोस्तों thank you for watching this video. Video को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। इस चैनल पे आपको ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन दी जाती है। So thank you guys.